भारत और वेस्टइंडीज के बीच तीन मैचों की वनडे सीरीज का आखिरी और निर्णायक मुकाबला खेला गया। इस मुकाबले में टीम इंडिया ने 200 रन से वेस्टइंडीज को हरा करके इस सीरीज को 2-1 से अपने नाम कर लिया। निर्णायक मुकाबले में भारतीय टीम की तरफ से शानदार बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों ही डिपार्टमेंट का योगदान रहा। भारतीय टीम के कप्तान हार्दिक पांड्या ने मैच के बाद सभी खिलाड़ियों की भी तारीफ की। दरअसल आपको बता दें कि निर्णायक मुकाबले में रोहित शर्मा और विराट कोहली को आराम दिया गया था। बहरहाल बात करें अगर हार्दिक पांड्या की तो उन्होंने विराट से ली गई सलाह के बारे में और साथ ही टीम कॉम्बिनेशन के बारे में बातचीत की। मैच के बाद मैच प्रेजेंटेशन में हार्दिक पांड्या ने कहा कि हमारी जीत वाकई खास थी। कप्तान के तौर पर मुझे भी ऐसे मुकाबले काफ़ी ज़्यादा पसंद आते हैं जब आपके लिए एक निर्णायक मुकाबला होता है, मैच को एंजॉय करने का और उसे बेहतर तरीके से खेलने का एक मौका होता है। प्रेशर में आप हीरो और जीरो दोनों बन सकते हैं। विराट कोहली को लेकर हार्दिक पांड्या ने कहा कि विराट और रोहित दोनों ही हमारे लिए एक अहम हिस्सा है, लेकिन उन्हें आराम देने के चलते हम ऋतुराज और अक्षर पटेल को मौका दे पाए और परिस्थिति में बाहर आकर मजे के साथ हमने खेलना सीखा। इसके बाद हार्दिक पांड्या ने कहा कि विकेट में थोड़ी हरकत थी और समय लेना था। कुछ दिन पहले विराट से अच्छी बात हुई, उन्होंने मुझे सात आठ साल तक देखा है। उनकी सलाह थी कि मैं विकेट पर थोड़ा समय बिता लूँ। मैं उनको और उनकी सलाह के लिए धन्यवाद करता हूँ। इसके बाद रोहित शर्मा को लेकर हार्दिक पांड्या ने कहा कि रोहित का भी इसमें श्रेय है, गेंद थोड़ी हरकत कर रही थी। ऐसे में अगर आप 350 रन बना देते हैं तो आप जानते हैं कि किस्मत आपके साथ रही है तो आप मैच जीत सकते हैं। पावर प्ले में ही हमने मैच जीत लिया था। पिछले साल भी कुछ गलतियां हुई थी, लेकिन वैसे यहाँ खेलने में मज़ा आया। रोहित को पूरा श्रेय दे सकते हैं। विराट कोहली और रोहित शर्मा की हार्दिक पांड्या ने काफ़ी तारीफ की। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि विराट और रोहित हमारी टीम का एक अहम हिस्सा है, लेकिन उनको आराम देने के चलते हमने युवा खिलाड़ियों को मौका दिया और टीम इंडिया को युवा खिलाड़ियों को मौका देना बिल्कुल सही साबित हुआ। दरअसल आपको बता दें कि इस मुकाबले में टीम इंडिया के लिए ईशान किशन, शुभमन गिल, संजू सैमसन की एक अर्धशतकीय पारी की बदौलत टीम ने 350 के आंकड़े को पार किया। साथ ही कप्तान हार्दिक पांड्या का भी एक बेहतरीन योगदान रहा। भारतीय टीम के लिए गेंदबाजी डिपार्टमेंट में भी मुकेश कुमार, शार्दुल ठाकुर, कुलदीप यादव जैसे गेंदबाजों की बदौलत भारतीय टीम ने इस मुकाबले को आसानी से जीता। तीन सौ इक्यावन रन भारत ने स्कोरबोर्ड पर लगाए, जिसके जवाब में वेस्टइंडीज की टीम एक सौ इक्यावन रन पर ही ऑल आउट हो गई और भारत ने 200 रन से बड़े अंतर से मुकाबला अपने नाम कर लिया। इस मुकाबले को लेकर और हार्दिक पांड्या ने जीत का जो श्रेय रोहित और विराट को दिया है, उसको लेकर आपकी जो कुछ राय है कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार।